सबको नमस्कार हम देख रहे हैं कि किस तरह से पूरी विश्व में पूरी दुनिया में प्रकृति का प्रकोप इस टाइम चल रहा है पूरी दुनिया के अंदर करोना के वज़े से लोग दुखी हैं प्रकृति के सामने सब लोग बेबस हो जाते हैं कितने शक्तिशाली देश अमरीका, स्पेन, इंग्लेंड, फ्रांस, इटली आज से तीन-चार महीने पहले आप सोच सकते थे कि एक ऐसा टाइम आएगा जब इतने शक्तिशाली देशों के अंदर इस तरह की महमारी फैलेगी, पूरे विश्व के अंदर इस तरह की महमारी फैलेगी कि लोग इतने बेबस हो जाएंगे प्रकृति के सामने हम सोच भी नहीं सकते थे हम इसे प्रकृति बोलने हम इसे अल्ला बोलने हम इसे इश्वर बोलने हम जो मर्जी बोलने लेकिन प्रकृति बहुत शक्तिशाली है और इनसान उसके सामने बेबस हो जाता है और इतिहास में हमने देखा है कि जब जब इनसान ने प्रकृति के नियमों को नहीं माना तब तब प्रकृति ने अपना प्रकृप दिखाया है गीता में भी लिखा है न कि हमें मानव जीवन मिला है दूसरों की सेवा करने के लिए कि हम अपनी जिन्दिगी का एक एक पल दूसरों की सेवा में बिताएं और अगर कोई हिंसा फैलाता है, नफरत फैलाता है तो वो प्रकृति के खिलाफ काम करता है वो इश्वर के खिलाफ काम करता है वो अल्ला के खिलाफ काम करता है मुझे बहुत दुख होता है कई बार कि आज इतनी कठिन परिस्थिती के अंदर भी कुछ लोग ऐसे हैं जो हिंदू और मुसल्मान के बीच में नफरत फैलाने की कोशिश कर रहा है सोशल मीडिया पर मैं देखता हूँ कि इतने नाजुक दौर से जब पूरी दुनिया गुजर रही है इतने नाजुक दौर से जब अपना देश गुजर रहा है तब भी कुछ लोग हिंदू और मुसल्मान भाईयों के बीच में नफरत फैलाने की कोशिश कर रहे हैं उस किसम के वीडियो डालते हैं उस किसम का सब कुछ चीजे डालते हैं सोशल मीडिया के अंदर लोगों में नफरत फैलाने की कोशिश करते हैं यह प्रकृति के खिलाफ है प्रकृति ऐसे लोगों को कभी माफ नहीं करेगी हमारा देश आगे बढ़ेगा जब ये पांचों उंगलियां एक मुठी की तरह एक साथ काम करेंगी जो लोग हिंदू और मुसल्मान के बीच में नफरत फैलाने की कोशिश करते हैं वो केवल प्रकृति के खिलाफ काम नहीं कर रहे हैं वो भारत के साथ भी गद्दारी कर रहे हैं देश के साथ भी गद्दारी कर रहे हैं सभी धरम और सभी जातियों के लोग जब मिलके एक साथ एक मुठी की तरह काम करेंगे तभी देश आके बढ़ेगा तभी इंसानियत आके बढ़ेगी तभी मुल्क आगे बढ़ेगा और तभी हम करूना से लड़ पाएंगे पिछले कुछ दिनों में दिल्ली में करूना के केस काफी तेजी से बढ़े है मैं देख रहा था डीटा 9 अप्रेल को जैसे केवल 51 केस बढ़े थे 10 अप्रेल को 183 केस बढ़ गए 11 अप्रेल को 166 केस बढ़ गए 13 अप्रेल को कल 356 केस बढ़ गए ये चिंता का विशे है खास दोर से आप सबका मुख्यमंत्री होने के नाते दिल्ली का, कि जिम्मेदारी होने के नाते, मुझे काफी चिंता इसको लेके, हम सब दिल्ली के लोगों के लिए ये चिंता का विशह है, दिल्ली के उपर एक additional burden हुआ दिल्ली देश की राजधानी है, तो पिछले दो महीने के अंदर विदेशों से बहुत सारे याक्तरी आये वो बॉम्बे भी आये, हैदरबाद भी आये, कलकत्ता भी आये, चिंन्नाई भी आये, लेकिन दिल्ली में सबसे ज़्यादा आये और हम देख रहे थे कि किस तरह से दूसरे देशों के अंदर कोरोना फैला हुआ था और वहाँ से अपने देश में आया दिल्ली में सबसे ज़्यादा याक्तरी आये, इसलिए दिल्ली पे थोड़ा ज़्यादा बोज उसका पड़ा दिल्ली में एक और घटना घटी, मरकज की, उसका भी एक एडिशनल बर्डन दिल्ली के उपर पड़ा इन कारणों से दिल्ली के अंदर अभी केस थोड़े ज़्यादा है पर हम सब लोग मिलके इसको संभाल लेंगे ऐसा मेरा दिल कहता है, ऐसा मुझे विश्वा से इस थिती को हम लोग संभाल लेंगे अभी तक हमने संभाला इसको ज़्यादा फैलने नहीं दिया इतने सारे केसेज आये थे, इतने सारे केसेज हुए थे इसको हमने ज़्यादा दिल्ली के अंदर फैलने नहीं दिया और हम सब लोग इसको मिलके संभालेंगे आज प्रधान मंत्री जी ने लॉकडाउन को तीन मई तक आगे बढ़ाया है ये बहुत जरूरी भी था क्योंकि अगर नहीं बढ़ाते तो फिर कॉरोना और ज़्यादा फैल जाता दिल्ली के अंदर हमें सबका साथ मिलाया है पिछले कुछ दिनों में दिल्ली के लोगों ने बड़ी हिम्मत के साथ लोगडाउन की जो जो शर्ते थी उनका पालन किया अब आने वाले समय में भी अगर हमने दो तिन हफ़ते और अच्छे से इसका पालन किया तो मैं उमीद करता हूं कि हमें लोगडाउन से हमें कुरोना से मुक्ते मिल जाएगी पिछले कुछ दिनों में हमने कंटेन्मेंट जोन्स बनाए हैं खुब सारे 47 कंटेन्मेंट जोन मतलब जिस इलाके में तीन या तीन से ज्यादा कुरोना के मरीज मिलते हैं तो उस पूरे इलाके को हम सील कर देते हैं उस इलाके के बाहर किसी को नहीं जाने देते हैं और इस इलाके के अंदर किसी पो नहीं आने देते हैं उस इलाके को सारे को सैनिटाइज करते हैं और भी कई सारे कदम Operation Shield वहाँ पे लागू किया जाता है जो बेहत सक्सेस्फुल है ताकि वहाँ पे और कुरोना के पेशेंट ना फैल सकें पूरी दिल्ली के अंदर सैनिटाइजेशन के लिए 60 मशीनों का हम इस्तेमाल कर रहे हैं इन में से 10 मशीने हमने जापैन से मंगवाई हैं इसके लावा 14,000 हमने Corona Foot Warriors की टीम्स बनाई हैं जो कि पूरी दिल्ली के अंदर घर-घर के दिंदर जाके जहां-जहां containment zones है वहां पे घर-घर में जाके ये Corona से के बारे में Awareness फिलाएंगे Surveillance करेंगे Isolation करेंगे कई सारे काम इन 14,000 टीम्स से करवाए जाएंगे तो बहुत सारे कदम हम सब लोग मिलके उठा रहे हैं आप सब लोगों को बहुत तकलीफ हो रही है मैं जानता हूँ, मैं समझता हूँ और अगर इस वक्त हम लोगों ने अनुशासन में रहके इस तकलीफ का सामना कर लिया तो मैं उमीद करता हूँ कि जो हालत बाकी दुनिया की देशों की है ऐसी हालत अपने देश की नहीं होगी और हम करोना से मुक्ती पाप आएंगे कंटीनमेंट जोन्स के अंदर कल मैंने मनीश सिसोदिया जी को भेजा था वहां का मुआयना करने के लिए उन्होंने आके पूरी रिपोर्ट मुझे दिये कल मैं भी जाऊंगा कुछ कंटीनमेंट जोन्स का मुआयना करने के लिए और देखने के लिए कि सब लोगों को सहूलियत मिल रही है सब कुछ ठीक ठाट है की नहीं है आटो के ड्राइवर्स ग्रामीन सेवा के ड्राइवर्स और भी कई सारे जो पब्लिक सर्विस वहिकल्स है इनके ड्राइवर्स के लिए हमने 5-5 जार उपए उनको देने के लिए योजना चालू कर दी है मेरे पस कुछ लोगों की शिकायते आई हैं कि वो शायद वेबसाइट बहुत बिजी चल रही है उसका कारण यह है कि हजारों लोग एक साथ उसके पर लॉग इन करने की कोशिश कर रहे है मेरी सभी ड्राइवर भाईयों से निवेदन है आप चिंता ना करें एक दो दिन रुख जाएं सब को पैसे की सहायता दी जाएगी किसी को नहीं रहने देंगे तो एक दो दिन बाद आप लोग कर ले एक साथ अगर आप करेंगे तो उसका सर्वर डाउन हो जाता है तो हम सब लोग मिलके इसका करोना का सामना करेंगे अब सब लोगों को बहुत बहुत शुक्रिये